बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, I am Zainab Fatima, your science teacher. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हम पढ़ रहे थे unit number 12 Variation and Classification. इससे पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा एनिमल किंगडम और उसकी divisions को, और आज हम पढ़ने जा रहे हैं Plant Kingdom and its divisions. तो आइए शुरू करते हैं। So Plant Kingdom, talking about plants, यहाँ लिखा हुआ है they are multicellular living organisms. जैसा कि हमने Animals के बारे में पढ़ा था कि Animals भी मल्टी सेलुलर लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, तब मैंने आपको ये भी बताया था मल्टी का मतलब है एक से ज़्यादा। इसका मतलब कि इन ऑर्गेनिजम्स में एक सेल नहीं बल्कि बेतहाशा थाउजेंड्स ऑफ सेल्स मौजूद हैं। तो they are multicellular living organisms. Multi means they contain thousands of cells. हमने Animals को पढ़ते हुए भी उनके सेल्स के स्ट्रक्चर को देखा था, बिल्कुल उसी तरह हम Plants को पढ़ते हुए भी देखेंगे कि प्लांट के सेल का क्या स्ट्रक्चर है। The cells have a rigid cell wall made of cellulose. यहाँ पर हमें पता चला कि प्लांट का सेल एनिमल के सेल से मुख्तलिफ क्यों है। वो इसलिए क्योंकि वहां पर हमने ये पढ़ा था कि animal cell has a cell membrane but do not contain a cell wall. यहाँ पर लिखा है that they have a rigid cell wall. इसका मतलब apart from cell membrane plant cells के पास एक रिजिड मतलब एक सख्त किस्म की सेल वॉल भी मौजूद होती है। यही वजह है कि इनके सेल्स गोल होने के बजाय इस तरह स्क्वायरिश फॉर्म में एक स्पेसिफिक शेप में होते हैं। Cells combine to form tissues. हमने देखा था कि Animals में भी सेल्स कंबाइन करके टिश्यूज बना रहे थे, बिल्कुल इसी तरह यहाँ भी सेल्स कंबाइन करके टिश्यूज बनाते हैं, टिश्यूज कंबाइन करके ऑर्गन्स बनाते हैं और ऑर्गन्स कंबाइन होके ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं। जब हमने Animals को पढ़ा तब हमें पता था कि एक ऑर्गन सिस्टम की एग्जांपल हो सकती है अ डाइजेस्टिव सिस्टम और अ सर्कुलेटरी सिस्टम। मगर टॉकिंग अबाउट Plants, ये किस तरह का ऑर्गन सिस्टम हो सकता है मैं आपको बताती हूँ। टिश्यूज यहाँ पर होते हैं for example xylem tissue and phloem tissue. ये ऐसे टिश्यूज हैं जो प्लांट के अंदर पानी को ट्रांसपोर्ट करते हैं, रूट्स से लेके बिल्कुल शूट के टॉप तक, और दूसरा जो है वो फूड को मतलब ग्लूकोज जो बनती है Plants के अंदर, जो हम आगे जाके डिस्कस करेंगे, उसको ट्रांसपोर्ट करता है टुवर्ड्स the roots जिनके पास खाना मतलब ग्लूकोज नहीं बन पाता। इसको पूरे सिस्टम को हम कहते हैं the vascular system of plants. तो आपने देखा कि टिश्यूज ने मिलके एक काम किया और उसको हमने एक सिस्टम का नाम दे दिया, बिल्कुल जिस तरह Animals में होता है। अब एक और दफ़ा हम इसके स्ट्रक्चर को देख लेते हैं और मैं आपको बता देती हूँ कि यहाँ पर मैंने क्या-क्या ड्रॉ किया है।
ये है एक Plant cell जिसके अंदर ये रेड कलर का आपको बता रहा है कि रिजिड सेल वॉल है, जबकि जो ब्लू कलर में है this is the cell membrane. इसका मतलब कि Plants में सेल मेम्ब्रेन भी मौजूद है और सेल वॉल भी मौजूद है। इसके बाद यहाँ पे होगा ये न्यूक्लियस, ये होगा वैक्यूल। हमने जब एनिमल सेल पढ़ा था तो हमने नोटिस किया था कि न्यूक्लियस और वैक्यूल का साइज Plant cell से मुख्तलिफ है, because vacuoles are smaller in size when talking about animals, मगर Plants में ये वैक्यूल जो है ये न्यूक्लियस से बड़ा होता है। ये डिफरेंस है between an animal cell and a plant cell. तो आपको उम्मीद है समझ आ गई होगी कि Plant cell देखने में कैसा होता है, और ये भी कॉन्सेप्ट समझ आ गया कि Animals की तरह यहाँ पर भी टिश्यूज फॉर्म होते हैं और टिश्यूज मिलके एक सिस्टम बनाते हैं और उसको हम कहते हैं ऑर्गन सिस्टम ऑफ Plants. और मैंने आपको उसके लिए एग्जांपल दी द वैस्कुलर सिस्टम की। अब चलते हैं अगले पॉइंट की तरफ। तो यहाँ पर हम उस पॉइंट को डिस्कस करेंगे जिसका जिक्र मैंने अभी किया। मैंने बताया कि प्लांट में एक ऐसा टिश्यू मौजूद है जो कि रूट्स में से एब्जॉर्ब हुए हुए वाटर को शूट के टॉप तक पहुंचाता है। बिल्कुल उसी तरह एक और टिश्यू भी मौजूद है जो कि ऊपर बनने वाले ग्लूकोज मतलब खाने को पहुंचाता है टुवर्ड्स द रूट्स जहां पर खाना नहीं बन रहा होता। दैट ऑल्सो इंडिकेट्स कि Plants अपना खाना खुद बना रहे हैं, अनलाइक Animals. मैंने आपको बताया था that animals move around in the search of food. हमने जब कुछ खाना होता है तो हमें उसके रॉ मटेरियल्स लाकर कुक करना पड़ता है या हमें उसे परचेज करके खाना होता है, मगर Plants में ऐसा कुछ नहीं है। Plants अपना खाना खुद बनाते हैं। आइए देखते हैं कैसे। Plants make their own food. Leaves contain a pigment called chlorophyll. Chlorophyll that gives them green color. तमाम Plants में जो भी ग्रीन कलर के Plants होंगे उसमें एक पिगमेंट प्रेजेंट होगा जिसको हम कहते हैं क्लोरोफिल। क्लोरोफिल ऐसा पिगमेंट है जिसकी वजह से प्लांट का कलर ग्रीन है, और जो भी प्लांट ग्रीन होगा और उसमें क्लोरोफिल मौजूद होगी वो करेगा द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस। और फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस हम अपनी बचपन में पढ़ चुके हैं, उसको क्विकली रिवाइज करते हैं। This pigment carries out the process of photosynthesis. और फोटोसिंथेसिस क्या है वो आपको ये इक्वेशन बता रही है। आपने देखा कि कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर ने कंबाइन किया वाटर तो सॉइल में से रूट्स ने एब्जॉर्ब किया और हमें वाटर मिल गया। कार्बन डाइऑक्साइड हमारी इन्वायरमेंट में मौजूद है जो हम एक्सहेल करते हैं। मैंने आपको बताया था कि इनहेलेशन और एक्सहेलेशन का क्या मतलब है। हम ऑक्सीजन सांस अंदर खींच के अपनी बॉडी के अंदर लेके जाते हैं और जब हम सांस बाहर फेंकते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आ जाती है। ये एनवायरनमेंट में कार्बन डाइऑक्साइड जो मौजूद है, हमारे Plants इस कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब करते हैं। अब कार्बन डाइऑक्साइड एनवायरनमेंट में से एब्जॉर्ब हो गई और वाटर रूट्स ने एब्जॉर्ब कर लिया फ्रॉम the soil. अब ये दोनों कंबाइन होके जा रहे हैं लीव्स में। इनको टूटने के लिए जरूरत पड़ती है सनलाइट की। तो आपने देखा कि क्लोरोफिल अगर ना होता तो सनलाइट एब्जॉर्ब ना होती, और अगर सनलाइट एब्जॉर्ब ना होती तो ये दोनों मॉलिक्यूल्स मत टूटते। That is why chlorophyll and sunlight are equally important to carry out the process of photosynthesis. अब आपने देखा, आपके सामने लिखा हुआ है कार्बन डाइऑक्साइड और water is breaking down into glucose and oxygen. अब ऑक्सीजन जो है वो प्लांट में बनेगा, ऑक्सीजन वो अपने अंदर से बाहर निकालेगा जो हम इनहेल करके अपने अंदर लेके जाएंगे और पूरा सर्कुलेटरी सिस्टम जो हमने पढ़ा था वो स्टार्ट होगा। उसके साथ बन रहा है ग्लूकोज। ये ग्लूकोज जो है ये Plants अपने लिए बना रहा है और ये बनाने का मकसद ही ये है कि ये उसका खाना है। This is the source from where it is going to get energy from. जिस तरह हमें खाने से एनर्जी मिलती है उसी तरह Plants को इन ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स में से एनर्जी मिलती है। कुछ Plants इसको एक्सेस में प्रोड्यूस करते हैं जो कि सेव हो जाता है in the form of fruit. तो हम जो फ्रूट खाते हैं it is high in glucose content. क्यों? क्योंकि plants are making glucose and they are saving them, storing them in the form of fruits. तो उम्मीद है आपको फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस समझ आ गया होगा और फोटोसिंथेसिस ऐसा प्रोसेस है जिसकी वजह से Plants अपना खाना खुद बना सकते हैं। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, that is the classification. जिस तरह हमने Classification पढ़ी थी Animals की, उसी तरह हम Classification पढ़ेंगे Plants की। यहाँ लिखा है that over 300,000 species have been classified into two large groups. 300,000 species Plants की अब तक आइडेंटिफाई या डिस्कवर हो चुकी हैं और इनको सिर्फ दो कैटेगरीज में साइंटिस्ट ने डिवाइड किया है। अब देखते हैं वो दो कैटेगरीज क्या हैं। नंबर एक कैटेगरी है the plants which have seeds and number two category is the plants without seeds. मतलब ऐसे Plants जिनमें Seeds मौजूद हैं उनको अलग कर दिया और ऐसे Plants जिनमें Seeds मौजूद नहीं हैं उनको भी अलग कर दिया। ये दो कैटेगरीज हैं Plants को क्लासिफाई करने के लिए। अब हम एक एक करके इनकी डिटेल पढ़ते हैं।
सबसे पहले हम पढ़ेंगे Plants विदाउट Seeds. ये ऐसे Plants हैं जिनके अंदर Seeds मौजूद नहीं। इनकी चार क्लासिफिकेशंस हैं। Number one, Bryophyta. Bryophyta are land plants that are non vascular. Bryophyta बिल्कुल ग्रास लाइक, मतलब घास की तरह के पौधे होते हैं जो बिल्कुल लैंड पे, मतलब अर्थ की सरफेस पे ग्रो करते हैं। अब ग्रास इतनी छोटी सी होती है, बिल्कुल वही साइज होता है ब्रायोफिटा Plants का। इसका मतलब कि इनमें प्रॉपर स्टेम या प्रॉपर लीव्स या फ्लावर्स या फ्रूट्स में से कुछ भी मौजूद नहीं है। एक और वर्ड यहाँ लिखा है नॉन वैस्कुलर। मैंने आपको बताया कि वैस्कुलर सिस्टम क्या होता है। वैस्कुलर सिस्टम होता है for the transport of glucose and for the transport of water. अब यहाँ पर क्योंकि प्रॉपर, अ, स्टेम और लीव्स और फ्रूट्स नहीं मौजूद, यही वजह है कि इन Plants को हम कहते हैं नॉन वैस्कुलर Plants, क्योंकि इनमें जाइलम और फ्लोएम टिश्यूज भी नहीं मौजूद। इसकी एग्जाम्पल हम ले सकते हैं मोसेस एंड लिवर वर्ट्स। की एग्जाम्पल है ब्रायोफिटा की, which is the first category of plants without seeds. अब चलते हैं दूसरी टाइप की तरफ, that is Lycopodophyta. Lycopodophyta have true leaves, stem and roots. यहीं से हमें पता चल गया कि जिस प्लांट के पास लीव्स भी हैं, स्टेम भी है और रूट्स भी हैं, वहां पर जाइलम और फ्लोएम टिश्यूज प्रेजेंट होंगे, इसलिए ये वाली कैटेगरी होगी वैस्कुलर Plants की, क्योंकि यहाँ पर वैस्कुलर सिस्टम होगा जो कि पानी को ऊपर शूट्स तक और ग्लूकोज को नीचे रूट्स तक लेकर जाएगा। Leaves are arranged in a spiral. इनकी एक पहचान या हम कह सकते हैं इनका एक कैरेक्टरिस्टिक ये है कि इनके जो लीव्स मतलब पत्ते हैं वो स्पाइरल फॉर्म में होते हैं। Examples देखते हैं। Example is club moss and Isotales. ये एग्जाम्पल है ऑफ लाइकोपोडोफिटा Plants जो कि थी सेकेंड टाइप हमारे Plants विदाउट Seeds की। तो उम्मीद है आप साथ-साथ इसको समझ रहे हैं बहुत अच्छी तरीके से। मैं चलती हूँ थर्ड टाइप की तरफ, which is Sphenopsidophyta. अब इसको मैंने अलग-अलग लिखा है फॉर इजी प्रोनाउंसिएशन, और अगर आप गूगल भी करके इसकी डिटेल्स या इसकी इमेजेस देखना चाहते हैं तो आपको तभी इसके रिजल्ट्स मिलेंगे अगर आप इन दोनों वर्ड्स को अलग-अलग लिखेंगे। तो फिर Sphenopsidophyta are leaves arranged in whorls. Whorls की शेप में, मतलब बिल्कुल होल्स की शेप में मौजूद होंगे इनके leaves, unlike the previous example या अनलाइक द प्रीवियस टाइप। इसका मतलब अगर हमने, अ, डिफरेंशिएट करना हो एक प्लांट को दूसरे प्लांट से तो we can do it on the basis of shape of their leaves. यहाँ पर लीव्स हैं in the form of whorls, जबकि पहले थे in the form of spiral. साथ ही लिखा है दैट दे आर वैस्कुलर, जिसका अब मुझे आपको मतलब बताने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, because now you understand that what is vascular and what is non vascular. Vascular are the plants that have xylem and phloem tissues in them.
and they have proper leaves, stem and root structures. जब non vascular plants, they do not have proper stem, leaves and roots, and hence they do not have the vascular system for the transport of water and food. तो इसकी examples में we have horsetail and equistales. ये example है of Sphenopsidophyta और आपने ये याद रखना है that this was the third type और अब हम पढ़ने लगे हैं the fourth type of plants without seeds. ये है पेरिडोफिटा। पेरिडोफिटा ऐसे Plants होते हैं जो ना तो फ्लावर्स बनाते हैं ना ही Seeds बनाते हैं। अब ऐसे Plants जो फ्लावर्स भी नहीं बना रहे, Seeds भी नहीं बना रहे, पढ़ने में ऐसा लगता है that they do not reproduce, मगर ऐसा नहीं है, they do reproduce, बल्कि ये सब रिप्रोड्यूस करते हैं इन their own ways. मगर टॉकिंग अबाउट पेरिडोफिटा, ये अपने स्पोर्स को डिस्पर्स करता है। अब स्पोर्स क्या होते हैं? स्पोर्स ऐसे Seeds होते हैं जो पॉलिनेशन करवाते हैं। इसका मतलब ये है कि ये प्लांट जो है स्पोर्स बनाएगा और खुद ही डिस्पर्स कर देगा इर्द गिर्द। जब वो स्पोर्स किसी और प्लांट तक पहुंचेंगे या सॉइल तक पहुंचेंगे, वहां से एक और प्लांट जो है वो ओरिजिनेट या प्रोड्यूस हो जाएगा। That is a different unique way of reproduction. मगर since this Pteridophyta type is not producing flowers, not producing seeds, this is how it reproduces. It disperses spores. अब देखते हैं इसकी क्या examples हैं। We have whisk fern and silver fern. अब ये ऐसे Plants हैं जिन, अ, विस्क फर्न और सिल्वर फर्न जो कि एग्जाम्पल हैं पेरिडोफिटा की, and they do not produce flowers, they do not produce seeds. तो हमने पढ़-, पढ़ी अभी चार types of plants without seeds. तो उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी कि ऐसे Plants जिनके पास Seeds मौजूद नहीं, उनको भी फर्दर साइंटिस्ट ने चार टाइप्स में डिवाइड किया था और वो चार टाइप्स आपके सामने लिखी हुई हैं। आपको कॉन्सेप्ट्स और नेम्स भूल सकते हैं, इसकी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करें और साथ-साथ नोट्स बनाते जाएं। अब मैं आपको पढ़ाऊंगी the plant with Seeds. तो ये है हमारी last type, the plant with seeds. अब प्लांट जो Seeds प्रोड्यूस करते हैं उनको फर्दर हमने दो कैटेगरीज में डिवाइड किया। Seeds प्रोड्यूस करके एक फ्लावर्स बनाएगा और एक फ्लावर्स नहीं बनाएगा। Flowering plants and the non flowering plants. सबसे पहले हम पढ़ते हैं नॉन फ्लावरिंग Plants को। कॉनीफेरोफिटा, तो कॉनीफेरोफिटा जिसको हम कॉनिफर्स भी कहते हैं, ऐसे Plants हैं जो कि प्रोड्यूस करते हैं नेकेड Seeds. नेकेड Seeds क्या होते हैं? अगर किसी प्लांट में specialised male and reproductive organs present नहीं है जी हाँ, Plants में भी फीमेल और, अ, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स मौजूद होते हैं जो कि काम करते हैं रिप्रोडक्शन के। स्पोर्स जो हैं वो कंबाइन करते हैं मेल और, अ, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स के और तब बनते हैं हमारे पास और ज़्यादा Plants और Seeds. तो यहाँ पर they are producing naked seeds, which means कि इनके Seeds जो हैं वो किसी कवर में इनक्लोज्ड नहीं होते और उसकी यही वजह है because they are lacking the female reproductive parts. इसीलिए इनके जो Seeds बनेंगे उनकी इर्द गिर्द कवरिंग मौजूद नहीं होगी। कवरिंग मौजूद ना होने का मतलब है that they are vulnerable, ये इजीली डैमेज हो जाएंगे और ये जो है फ्लावर्स प्रोड्यूस नहीं कर सकेंगे। इसके examples में we have pine and redwood. ये examples थी of the non flowering plants, ऐसे Plants जिनके पास Seeds तो मौजूद हैं मगर वो फ्लावर्स नहीं बना रहे। दूसरी कैटेगरी है उन Plants की जो Seeds प्रोड्यूस कर रहे हैं और साथ ही साथ इनमें फ्लावर्स भी प्रोड्यूस होते हैं। ऐसे Plants को हम कहते हैं angiospermophyta. They produce enclosed seeds. अब इनके Seeds इनक्लोज्ड हैं in a proper covering, which means that they do have specialized female organs for reproduction. अब यहाँ पर हमने examples नहीं कोट की because इनकी भी फर्दर दो divisions हैं, the monocotyledons and the dicotyledons, जिसको हम बहुत इजी वर्ड्स में मोनोकॉट्स और डाइकॉट्स भी कह सकते हैं। अब इनका नाम मोनोकॉट एंड डाइकॉट कैसे पड़ा? That is due to the word cotyledons. Cotyledons, di और mono. Mono means one and di means two. ऐसे Plants जिसमें एक कॉटिलेडन मौजूद होगा वो होंगे मोनोकॉटिलेडन्स, जबकि ऐसे Plants जिनमें दो कॉटिलेडन्स मौजूद होंगे वो होंगे डाइकॉटिलेडन्स या डाइकॉट्स। अब हम देखते हैं कि कॉटिलेडन होता क्या है जिसकी हम बात कर रहे हैं। आपके सामने एक छोटे से प्लांट का स्ट्रक्चर बनाया है मैंने। ये है रूट और ये है शूट। आपने देखा कि यहाँ ब्लू कलर से मैंने बिल्कुल छोटे से दो लीव्स बनाए हैं। That indicates the cotyledons. जब वो Seeds इनके पास मौजूद होते हैं और ये कोई प्लांट ओरिजिनेट करते हैं तो फिर ऊपर के बड़े पत्तों के अलावा नीचे आप देखें कि कौन सा प्लांट है जो एक कॉटिलेडन प्रोड्यूस कर रहा है। ये दो कर रहा है, that, that means that this is a dicot. अगर हम इसको हटा दें, this is only one which is monocot. तो ये होता है कॉटिलेडन। अब देखते हैं इसको और डिटेल में। Monocotyledons, they have one cotyledon, ठीक है, and their leaves are narrow. इनकी पहचान करने के लिए we can say that these plants have narrow leaves, मतलब पतले होते हैं, इनकी ग्रास लाइक लीव्स होते हैं। और इनकी examples में we have tulip and orchid.
ट्यूलिप और ऑर्चिड काफ़ी कम पाए जाने वाले फ्लावर्स हैं। ऐसे फ्लावर्स जिनकी लीव्स नैरो हों, हम उनकी पहचान कर सकते हैं एज मोनोकॉटिलिडन्स, जबकि जो डाइकॉट्स हैं they have two cotyledons like I said and they have broader leaves. अब ब्रॉड लीव्स वाले मोस्टली हमारे ग्राउंड में मौजूद, हमारे गार्डन में मौजूद Plants हैं। Examples में we have rose and magnolias. मतलब ऐसे Plants जिनके लीव्स ब्रॉड होंगे, हम उन, उनकी इजीली पहचान कर सकते हैं that these are the dicots. तो यहाँ हमने ख़त्म कर लिया अपने प्लांट की classification को और उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से समझ भी आ गई होगी। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।